आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, welcome to Doubtnut. This is our question. A boat can travel 15 kilometer down term downstream in 18 minutes. The ratio of the speed of the boat in still water to the speed of stream is 4 is to 1. How much time will the boat take to cover 10 kilometer upstream? तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले हमारा एक फॉर्मूला होता है distance equal to speed into time. तो देखिए स्पीड हम कैसे निकालेंगे, स्पीड हम निकालते हैं, स्पीड हम निकालते हैं बोट प्लस स्ट्रीम। ठीक है, देखिए ये हमें दिया हुआ है speed of boat in still water और स्पीड ऑफ द स्ट्रीम। तो फोर इस टू वन है तो कितना हो जाएगा। देखिए अगर हम डाउन स्ट्रीम है, ये हमारा किसका है, ये डाउन स्ट्रीम का है। अगर हमारा अप स्ट्रीम है तो स्पीड क्या हो जाएगी हमारी, देखिए स्पीड हो जाएगी हमारी अप स्ट्रीम में बी माइनस डब्ल्यू, ये हो जाएगी अप स्ट्रीम में। ठीक है, तो यहाँ कितनी आएगी, ये आ जाएगी फाइव एक्स और यहाँ पर कितना आ जाएगा थ्री एक्स। तो देखिए इसको सॉल्व कर लेते हैं यहाँ से। डी कितना हमारा, डी है फिफ्टीन किलोमीटर, ठीक है, और आपको डाउन स्ट्रीम का टाइम दिया हुआ है, तो यानी कितना हो जाएगा five x into eighteen upon कितना आ जाएगा सिक्सटी आवर में बदल लूँगा तो, तो ये कितना आएगा। देखिए इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ, सिक्स से काट दूँगा थ्री बार, सिक्स से काट दूँगा टेन बार, फाइव से काट दूंगा थ्री बार, थ्री से थ्री चला जाएगा तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरी टेन, तो एक्स की वैल्यू टेन आ गई मेरी। तो देखिए अप स्ट्रीम की जो स्पीड आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी थर्टी। ठीक है, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ये कितना आ जाएगा देखिए fifteen equal to thirteen into हमें टाइम निकालना है, तो टाइम कितना आ जाएगा आपका फिफ्टीन अपॉन थर्टी, ठीक है, इक्वल टू टी। तो ये आ जाएगा हमारा कितना वन बाई टू, यानी आपका आ जाएगा टी बराबर कितना आएगा यहाँ पर, ये आ जाएगा हमारा, माफ़ कीजिए यहाँ पर क्या किया है, डिस्टेंस जो है हमारा वो टेन लिया गया है, तो यहाँ पर टेन डिस्टेंस होगा, तो ये कितना आ जाएगा टेन बाई थर्टी, तो ये आ जाएगा वन बाई थ्री आवर। तो लेकिन हमें टाइम दिया हुआ मिनट्स में, तो क्या करेंगे सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी मिनट। तो हमारा आंसर है यहाँ पर सी ऑप्शन है। देखिए, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।